नमस्कार दोस्तों, 4 sides की ओर से मैं शालीमार जायसवाल आपका स्वागत करती हूँ। तो दोस्तों, आज हमारे स्टूडियो में बीजेपी से एक खास शख्सियत से हम रूबरू होने जा रहे हैं, जिनका नाम है नित्या पारिक जी, जो महिला मोर्चा जिला अध्यक्ष है। तो आज हम इनसे जानेंगे कि जो वोटिंग के दौरान कंट्रोवर्सी हुई, आखिर ये मामले की सच्चाई क्या है। नमस्कार मैम, 4 sides के स्टूडियो में आपका स्वागत है।
नमस्ते, जय श्री राम शालीमार जी।
मैम, पहला सवाल हम लोग ये जानना चाहेंगे, ये जो वोटिंग के दौरान जो धांधली हुई या जो झड़प हुई, जो झगड़ा हुआ, उसका मेन रीजन क्या है?
रीज़न तो एक ही है, देखिए, जब भी एमआईएम आज इतने साल से, 40 साल से इलेक्शन लड़ रही है, जीत रही है, तो वो बोगस वोटिंग वो गलत करके ही जीत रही है।
जी।
वो कभी भी सीधे रास्ते से चल के जीता नहीं उसने। तो इस बार भी उन्होंने यही सोचा कि जैसा 40 साल से चलते आ रहा है, वो लड़ाई झगड़े कर रहे हैं, वो बोगस वोटिंग कर रहे हैं, वो लोगों को फोर्सफुली ला रहे हैं या फिर वो लोगों की आइडेंटिटी रिवील करे बिना जो बोगस वोटिंग कर रहे हैं, तो वो इस साल भी, इस बार भी वैसा ही होगा उन्होंने सोचा।
जी। जी। जी।
बट इस बार पासा पलट गया। इस बार हर चीज़ को बहुत हमने एक्टिवली देखा है, हर चीज़ को बहुत माइनर तरीके से हमने जांच की।
मतलब हर चीज़ को आपने बारीकी से,
जी बिल्कुल। और जो जनता सोच रही थी कि ये चीज़ें नहीं हो पाएंगी, इस बार हुई है।
मतलब आपने वोटिंग के दौरान आपने madhavi latha जी ने औचक दौरा किया, बिना बोले आप लोगों ने धावा बोला।
जी बिल्कुल। जी, अगर ऐसा नहीं करते थे तो ये जो इश्यूज सामने आए हैं वो कभी सामने आ ही नहीं पाते थे। जो वो गल, अ, पतली पतली गलियों में, घरों के नीचे क्या पोलिंग बूथ कभी आपने देखे हैं? लेकिन ओल्ड सिटी में वैसे पोलिंग बूथ्स भी हैं, लोगों के घर के नीचे पोलिंग बूथ है, गेट बंद करके अंदर वोटिंग हो रही है। जब डेमोक्रेसी क्या ये सिखाती है?
नहीं, अगर आपको कुछ दिक्कत होता तो आप सीधा इलेक्शन कमिश्नर को इसका बोल सकते थे, शिकायत कर सकते थे, लेकिन आप लोग औचक दौरा करके वहां पे गड़बड़ करना कहाँ, किस हद तक ये जायज है?
मैम देखिए, एक तो लिमिटेड टाइम पीरियड रहता है वोटिंग का, टाइम ख़त्म हो रहा है, उस बीच में अगर हम इलेक्शन कमीशन के पास जाएंगे बात करने के लिए तो बाकी एरिया में तो जो डिस्टर्बेंस होगा उसको तो नहीं रोक सकते ना।
जी। जी।
तो हमें तो फटाफट फटाफट एक के बाद एक हर जगह देखना है प्रॉब्लम्स क्या आ रही है उनके ऊपर।
जी।
जब तक हम, हम रिएक्ट कर रहे तक ही इतना लेट हो जा रहा था, तो, अ, इलेक्शन कमीशन तक तो जाना बहुत मुश्किल था ना।
जी।
फिर भी आज जो ये हम लोगों ने back to back, back to back जो माधवी जी ने जो बूथों में अपना सर्वे किया, जो वो गई सडन, तो उससे काफ़ी चीज़ें आज कम से कम लोगों के सामने आई हैं। आज लोग देख पा रहे हैं कि क्या-क्या हुआ था।
जी।
तो ये होना ज़रूरी था और ये हुआ।
आप लोग जब पोलिंग बूथ पे गए तो आप लोग मुस्लिम महिलाओं के बुरके हटा के देख रहे हैं और उनके जो है आधार कार्ड तक चेक कर रहे हैं आप लोग, तो उससे क्या साबित होता कि ये आइडेंटिफाई इनकी है या नहीं, या फिर बोकस वोट डाले जा रहे हैं?
देखिए, इलेक्शन कमीशन की जो गाइडलाइंस आती है आप वो पढ़ सकते हैं, उसमें साफ दिया हुआ है कि वोटर की आइडेंटिटी देखी जा सकती है। और जो बुर्का उठाने की बात चल रही है, आप एक वीडियो वायरल हो रहा है माधवी जी का, आप वो भी देख सकते हो।
जी। जी हाँ, जी, जी।
क्या madhavi latha जी ने फोर्सफुली किसी का बुर्का उठाया? उन्होंने आधार कार्ड लिया, चेक किया, रिक्वेस्ट किया, अम्मा आपका चेहरा हटा के मुझे दिखाओ, मुझे चेक करना है। एंड इवन that महिला ने भी अपना बुर्का हटा के बताया। तो इसमें कहीं भी फोर्स का, किसी भी फोर्सफुली एक्शन का कोई यूज़ नहीं हुआ है और किसी भी लॉ के ऊपर, अ, मतलब इलीगल कुछ हुआ ही नहीं है इसमें।
जी।
तो इस पर केस बुक करना तो बेवकूफ़ी लगती है। और दूसरी बात, madhavi latha जी खुद एक महिला हैं और एक महिला दूसरी महिला की आइडेंटिटी चेक कर सकती है।
जी।
हम एयरपोर्ट्स में जाते हैं, मॉल्स में जाते हैं, हमें एक महिला पूरा टच करके भी चेक करती है, मशीन से चेक करती है, आपका फेस चेक करती है, आपका पर्स चेक करती है, जब तो हम ऑब्जेक्शन नहीं उठाते। आज डेमोक्रेटिक, अ, जो इतना बड़ा, आज जो मतदान इतनी बड़ी चीज़ है, उसके लिए एक आइडेंटिटी रिवील करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि ये एक पर्टिकुलर किसी एक इंसान का अधिकार है और कोई दूसरा आकर उसका अधिकार छीन ले, ये संवैधानिक नहीं है।
जी।
तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप आइडेंटिटी दिखाइए, फिर ही वोट करिए। तो यहाँ पे कहीं भी madhavi latha जी ने गलती नहीं की है, उन्होंने रिक्वेस्ट की, मैडम ने बताया।
आ, हमने ये भी सुना है कि एक नाबालिग लड़की भी इस वोटिंग के दौरान पकड़ी गई।
जी, ये तो सदियों से चला आया है, बट इस बार सामने आया है।
जी।
एक 16 साल की लड़की संतोषी नगर, अ, एरिए में उस, उसने क्या बोलते हैं वोटिंग करती वो जब पकड़ी गई तो पुलिस वाले उसे पुलिस स्टेशन लेके गए और उनका काम था कि जब तक, अ, उसकी आइडेंटिटी रिवील नहीं होती, वो सब चीज़ों के बारे में जांच पड़ताल नहीं होती, उसे पीएस में अपने माता-पिता के साथ आप बिठा कर रख सकते हैं।
जी।
लेकिन जब तक madhavi latha जी और टीम पहुंची, जब तक वो लड़की को पुलिस वालों ने भेज दिया। क्यों? जब गलत हुआ है, जब कोई वहाँ पे वो क्वेश्चन करने आ रहा है तो आप उसको उसके माँ-बाप के साथ तो आप बिठा सकते हो ना, फिर आपने क्यों ऐसा किया?
जी। जी।
पुलिस वाले खुद नहीं चाहते थे कि चीज़ें सामने आए।
आपका बोलने का मतलब कि हर चीज एक तरफे से हुई। असदुद्दीन ओवैसी साहब पूरा प्लान कर चुके बोकस वोटों का, तो हर चीज उन्होंने अपने नजरिए से, अपने समझदारी से काम करी, तो आप ये वन साइड बोलना चाह रहे हैं।
ये जो उन्होंने किया है, ये स्क्रिप्ट तो वो 40 साल से लगा के रखी है ना उन्होंने, तो जो उनकी जो टीम है वो तो हर साल वो प्रैक्टिस में है।
हमारी टीम न्यू आई थी, हमको इसको खदेड़ना था, नई नई चीज़ें निकालना था, जो धांधलियाँ हो रही थी वो निकालना था। उनकी टीम तो चार चालीस साल से वही करती आ रही है, वो सब परफेक्ट है, उनको पता है उनको क्या करना है, उन उनको कहाँ पे धांधली करानी है, कहाँ बोकस वोटिंग करानी है, उनके लोगों की कहाँ किस किस बूथ में आइडेंटिटी रिवील करे बिना उन लोग फट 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 वोटिंग कर सकते हैं।
जी।
बट हमारे लिए ये चीज़ें नहीं थी कि हमको जनता को बताना है कि क्या क्या हो रहा था।
तो 40 साल से वो अपना हैदराबाद में राजपाट जमा कर रख चुके हैं, आप बोल रहे हैं वो बोकस वोटिंग है। और एक चीज़ मैं पूछना चाहूँगी, ये वक्फ बोर्ड ज़मीन का भी कुछ ऐसा इशू है जो ओवैसी साहब के बारे में हम लोग बोलना चाहेंगे, वो वक्फ बोर्ड की ज़मीनों पे भी कब्जा करके रखे सो है, ये भी एक चीज़ सामने आ रही है।
जी जी। ऐसी कई वक्फ बोर्ड की ज़मीनें हैं जिस पे ओवैसी खानदान का कब्जा है और कई जगहों पे उन्होंने मस्जिदों को तोड़कर भी अपने जो शॉप उनके बिल्डिंग्स बनाए हैं, उसका madhavi latha जी ने एक पूरे वीडियो में भी बताया था, आज तक में भी बताया था। जनता देख चुकी है। जब वो खुद के वक्फ बोर्ड के नहीं हुए तो वो किसी के क्या होंगे, आप ये बताइए ना। और रही बात चालीस साल से वो ओल्ड सिटी में है, चालीस साल से आप एक जगह पे आप चालीस साल से हो, आपने उसको कितना डेवलप किया पहले वो तो देखिए।
जी।
आज चालीस साल से ओल्ड सिटी में एमआईएम का एमपी होने के बावजूद, एमआईएम का कॉर्पोरेटर होने के बावजूद, एमएलए होने के बावजूद, आप जाके देखिए चालीस साल से क्या हुआ है वहाँ, डेवलपमेंट कहाँ है। लोग सिर्फ अंधभक्त बन के उनसे डर के उनके बहकावे में आके ही सिर्फ वोट देते आ रहे हैं। अगर वो चाहते हैं डेवलपमेंट करो, डेवलपमेंट के नाम पे आप आके वोट मांगो ना। आज आप देख सकते हैं भारतीय जनता पार्टी को देख सकते हैं, मोदी मोदी जी ने 600 से अधिक स्कीम्स निकाली, काम किया, काम करके आज वो जनता से वोट मांग रहे हैं। 400 पार का नारा बोलने का उनके अंदर वो गट्स कैसे आया? क्योंकि उन्होंने काम किया है। और काम करने के बाद आप कुछ भी मांग सकते हो, लेकिन आप काम नहीं करोगे तो आप धांधली करके ही जीतोगे ना। तो काम करिए, डेवलपमेंट करते थे तो आज ये नौबत ही नहीं आती थी, आप घर में बैठ के भी जीत सकते थे।
नहीं, बीजेपी का जहां तक हम लोग नारा सुन रहे हैं, राम मंदिर को ताक पे रखकर बीजेपी वोट मांग रही है, हमने सुना है ये बहुत, चाहे मैं नाम नहीं लेना चाहूंगी, चाहे वो मोदी जी रहो, योगी जी रहो, अमित शाह जी रहो, अपने बखान कर रहे हैं कि हाँ हमने राम को लाया है, जो राम लाएंगे वही बीजेपी को लाएंगे।
जी। मैंने अभी क्या कहा, आप काम करिए, काम गिनाइए, काम के दम से आप वोट लाइए। आज हमने राम मंदिर बनाया, तारीख दी, मंदिर बनाया, लोगों के दर्शन कराए, सबको इनवाइट भी किया, ठीक है। हम वो चीज़ दम बोल रहे हैं। सत्तर साल से कांग्रेस सरकार थी, क्या राम मंदिर वो नहीं बनवा सकती थी? कांग्रेस सरकार चाहती तो 10 साल पहले तक उनकी, जब उनकी सरकार थी, राम मंदिर बनवाते थे। वो भी ऐसे राम, हम राम को लाए हैं, जो राम को लाया वो उसको सब लाएंगे, मतलब वो कुछ भी नारे वो भी लगा सकते थे। लेकिन जो राम का नहीं वो किसी काम का नहीं, तो उन्होंने मंदिर बनवाया नहीं, क्योंकि वो चाहते ही नहीं। इवन राहुल गांधी जी ने तो साफ कहा है कि मंदिर बन तो गया है, मंदिर तोड़वाने पे भी वो कहीं पीछे नहीं हटेंगे। अगर कांग्रेस सरकार फिर से आती है तो उनका पहला टारगेट राम मंदिर होगा, जो 140 करोड़ लोगों की आस्था का केंद्र राम मंदिर है। आज एक कांग्रेस सरकार का, आज एक इतनी बड़ी पोस्ट में आज कांग्रेस सरकार उसको इतना वो करती है, आज गांधी परिवार का राजकुमार बोल सकते हैं हम उसे, आज वो ये कहता है कि जब वो कांग्रेस सरकार वापस आएगी तो पहला टारगेट राम मंदिर होगा।
जी।
तो क्या आप 140 करोड़ जनता को डेवलपमेंट नहीं दे सकते, लेकिन उनकी आस्था के साथ खेल सकते हो? तो जब आप अगर आस्था के साथ खेलोगे तो क्या जनता आपका सपोर्ट करेगी? तो हमने काम किया, हमने उनकी आस्था, उनके विश्वास को, उनके धर्म को, हर चीज़ को महत्वता दी, तो आज हम यहाँ हैं।
तो आपका मतलब बीजेपी ने बहुत काम किया, डेवलप किया। 40 साल से ओवैसी जी ने हैदराबाद में कुछ भी नहीं किया, ऐसे ही जनता उनको प्यार दे रही है और वोट दे रही है।
कहाँ दे रही है प्यार, कहाँ दे रही है वोट? एक बात बताइए, जो वोट है वो उनके ही लोग आइडेंटिटी चेंज करेंगे, वोट देंगे, बोकस वोटिंग होगी, वो जनता का प्यार हो ही नहीं सकता। जन
40 साल कोई मामूली बात नहीं है मैडम। 40 साल वो आज हैदराबाद के किंग मेकर है, उनके गढ़ में जाना तो दूर की बात है, उनको हराना तो बहुत दूर की बात।
देखिए, रिसेंटली एक मुस्लिम महिला से मेरी बात हो रही थी, तो उसने मुझे क्या कहा मालूम?
जी।
मैंने बोला अम्मा आप किसको वोट देंगी? तो हम तो ओवैसी को ही देंगे। तो मैंने पूछा क्यों, बीजेपी ने क्या काम नहीं किया है? बोले तो नहीं अम्मा काम तो बहुत किया, मेरे को डबल बेडरूम का घर भी आया, वो मोदी जी घर दिए ना उसमें आया मेरे को, और भी वो दो तीन चीज़ें गिनाई, हमको राशन भी मिला, सब हुआ, लेकिन अम्मा क्या करना, हमारे धर्म को तो एक ही आदमी है ना काम करने वाला, अब उसको नहीं देंगे तो किसको देंगे? तो ये धर्म के नाम पर वो भी खेल ही रहे हैं। तो वो जब महिला ने ऐसा कहा तो नहीं अम्मा हम नरेंद्र मोदी जी को हम भी पसंद करते, लेकिन एक ही आदमी है ना हमारे धर्म के लिए बात करने वाला बोल के। तो ये क्या है, वो उन्होंने धर्म की लड़ाई बना के रखी है इसको। जब वो संसद पे खड़े बैठते हैं, बात करते हैं, सिर्फ एक तरफा बात करते हैं। क्या एक बात बताइए, संविधान में आप हैं, आप जनता को सिर्फ क्या एक ही नज़रिए से देखेंगे?
जी।
क्या हिंदू मुस्लिम करके देखेंगे? नहीं, ये आज हम ये स्कीम लाए हैं सिर्फ हिंदू यूज़ करेगा, आज उज्ज्वला गैस आई है सिर्फ मुस्लिम के घर में जाएंगी, आज राशन आया है तो सिर्फ हिंदू के घर में जाएगा। क्या मोदी सरकार ने कभी ऐसा किया?
जब राशन आया, जब उज्ज्वला गैस आई, जब आवास योजना से घर मिले, तो क्या जात पात देख के मिले? तो ये धर्म की राजनीति ओवैसी करते आए हैं, वो अपने लोगों को भड़काते आए हैं कि ये काफिर हैं, इनके साथ मत रहो, इनसे मत करो। आज आप देख सकते हो ओल्ड सिटी में इतने साल से नहीं हुआ, इस बार हमारी माइनॉरिटी बहनें भी निकल के वोट दी हैं और ये चीज़ आपको चार तारीख को पता चलेंगी।
जी।
जब वोटिंग परसेंटेज आप देखेंगे ना, तो माइनॉरिटी बहनें जो घर से निकली थी बुरके में, पर वोट कमल को दे के आएंगी।
नहीं, अभी हमने सुना कि madhavi latha जी मुस्लिम्स महिलाओं के लिए भी काम कर रही है, तीन तलाक के लिए भी काम कर रही है वो।
जी, हम सभी काम करते आए हैं। आज आप देख सकते हैं कई स्कीम्स ऐसी हैं जो मुस्लिम महिलाओं के लिए तीन तलाक का जो फैसला मोदी जी ने किया था ऐतिहासिक, उससे आज काफ़ी मुस्लिम महिलाएं खुश हैं। जिनको तलाक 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 बोल के घर से निकाल दिया जाता था, वो बैठी है आ, सऊदी में उनके पति का मुड़ सनका, अब शादी इलीगल है, तलाक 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 उसने फ़ोन में बोल दिया, तुरंत ससुर घर से बाहर निकाल देता था। ये कहाँ का है नियम है? अगर वो बच्चा पैदा नहीं कर सकती, उसे अधिकार नहीं कि वो बच्चा गोद ले सके, या उसे ये भी अधिकार नहीं कि वो अपने बच्चे की परवरिश कर सके अपने तरीके से, तो ये तो गलत है ना।
जी।
अधिकार तो सबको सामान्य मिलने चाहिए।
अभी रिसेंटली हैदराबाद में बीजेपी के दिग्गज नेता नवनीत राणा जी आए थे, उन्होंने काफ़ी ज़ोरों शोरों से प्रचार किया, बट एक एक जुमला उन्होंने बोला, पंद्रह सेकंड, पंद्रह सेकंड आप दे दो, हम छोटे को देख लेंगे।
देखिए, ये तो सबने सुना है, सबने किया है, लेकिन देखिए जब पंद्रह सेकंड की बात आती है तो मैं आपको एक बात कहना चाहती हूँ। आप एक काम है, आप सात करोड़ लोगों को बांटो, वही काम एक सौ चालीस करोड़ लोगों को बांटो, तो काम की स्पीड तो कम हो जाएगी ना। तो जो टाइम पंद्रह मिनट का था तो पंद्रह सेकंड में आ ही गया। तो अगर माइनॉरिटी को अगर हम बोलेंगे कोई काम और मेजॉरिटी को बोलेंगे कोई काम, तो जब काम होगा तो टाइम लिमिट तो कम होगी ना।
जी। जी।
तो इसीलिए जो काम आप पंद्रह मिनट में कर सकते हैं, हम पंद्रह सेकंड में भी कर सकते हैं। और इसका एक अगर हम सीधा अगर मतलब देखा जाए तो वोट डालने को पंद्रह सेकंड ही लगते हैं। आप अंदर जाइए, आप पंद्रह सेकंड में वोट दे के निकल सकते हैं। अगर आपको वोट देना है पंद्रह सेकंड में, अगर आप अपनी इस वोट का इस्तेमाल सही जगह करते हो तो भी बदलाव आ सकता है।
नहीं, उन्होंने डायरेक्ट ओवैसी जी के छोटे ने क्या बोला, पंद्रह मिनट हटाओ हम सब देख लेंगे। इन्होंने क्या बोला, हमको पंद्रह सेकंड चाहिए छोटे हटाने के लिए।
क्यों चाहिए पंद्रह सेकंड वो नहीं बताया ना, क्यों चाहिए?
जी।
बदलाव के लिए चाहिए। तो मैंने वही बोला ना, पंद्रह सेकंड आप वोट देने में पंद्रह सेकंड ही लगते हैं। अगर हमारे लोग मिलकर वोट देंगे, पंद्रह सेकंड का टाइम अगर बीजेपी पे लगाएंगे, अगर कमल के फूल को दबाएंगे तो बदलाव आ जाएगा। और जिस नज़रिए से वो देखते हैं, अगर उस पर बात की जाए तो हम लोग भी तो ज़्यादा है ना, हम एक सौ चालीस करोड़ लोग हैं, तो टाइम कम लगेगा।
मैम, अभी ये जो इलेक्शन के धांधलियाँ हुए उसके ऊपर कुछ एफआईआर या कुछ, मैंने सुना मलकपेट में madhavi latha जी के ऊपर एफआईआर दर्ज हुई।
जी, मैंने कहा ना, बुर्का उठाना कहीं से भी गलत नहीं था, क्योंकि उन्होंने बुर्के को हाथ ही नहीं लगाया। लेकिन जैसा रावण राज चलता आया था, जो बोलते हैं हमारे सम उसमें, वैसा ही बुराई हावी होती है अच्छाई पे, तो उन्होंने कोशिश की, बट वो एट the end सब फॉल्स निकलेगा।
ओवैसी साहब पे रावण राज चल रहा, 40 साल से उनका रावण राज चल रहा।
जी, मैं रावण नहीं बोल सकती उनको, क्योंकि रावण भी बहुत ज्ञानी थे, अब ऐसे सब भी बैरिस्टर हैं, बहुत ज्ञानी हैं, बट वो अपने ज्ञान का सही इस्तेमाल नहीं कर सक रहे।
जी।
वो सिर्फ ये हिंदू मुस्लिम की लड़ाई करके, लोगों को बहला के, लोगों को भड़काऊ भाषण दे के सिर्फ वही करते आ रहे। अगर वो चाहते थे ना, मैं आपको बताना चाह रही हूँ, अगर उनको ये था कि वो जीत सकते हैं, तो आप ये बताइए, कांग्रेस उनकी टीम नहीं है?
जी।
कांग्रेस भी एमआईएम की बी टीम में हाथ मिला के बैठे हैं। अगर हैदराबाद पार्लियामेंट उनके लिए इतना आसान था जीतना इस बार, तो कांग्रेस से भी एक अच्छे कैंडिडेट को दे सकते थे। कांग्रेस वालों ने क्या किया, एक एक डमी कैंडिडेट लगा दिया।
जी जी।
आज भारतीय जनता पार्टी जब हैदराबाद पार्लियामेंट में लड़ने के लिए madhavi latha जी जैसे फायर ब्रांड को भेजा, तब क्या बात चली कि एक औरत है उसको भेजे है।
नहीं कर पाएगी।
हाँ, फिरोज खान ने कहा मलगोबा वो कैरी तोतापरी कैरी है, सबने अपना अपना वो लगाया। लेकिन अगर कांग्रेस का व्यू था कि भाई एक महिला है उसको हमने लड़ने भेजा, तो हमारी महिला ने तो पूरा हिला के रख दिया आपको अंदर तक, आपकी रातों की नींद उड़ा दी।
जी।
अगर कांग्रेस बी टीम नहीं होती थी तो कांग्रेस भी, क्या कांग्रेस के पास स्टार प्रचारक नहीं है?
जी।
हैदराबाद पार्लियामेंट में बीजेपी की तरफ से कितने स्टार प्रचारक आए आप देख सकते हैं। खुद अमित शाह जी उनके गढ़ पे आके गए, बात करके गए, और भी ऐसे काफी दिग्गज आके गए। क्या कांग्रेस के पास कोई स्टार प्रचारक नहीं है जो आके कांग्रेस के लिए भी बात करता था, कांग्रेस के लिए भी वोट मांगता था? लेकिन इनको इनके वोट शेयर बढ़ाना ही नहीं था ना, क्योंकि अगर जो कांग्रेस को वोट जाते थे ऑब्वियस है वो एमआईएम के कटते थे।
जी।
इनकी ये थिंकिंग है।
आपका मतलब ओवैसी, कांग्रेस, बीआरएस तीनों टीम, ये तीनों मिलके भी बीजेपी को धक्का नहीं पहुंचा सकते।
हाँ, ये सेम ही है ना, नहीं पहुंचा सकते।
तो कमल के फूल को थोड़ा सा
देखिए, भाग्यनगर नाम है हमारे शहर का, और हैदराबाद पार्लियामेंट में माँ भाग्य लक्ष्मी खुद विराजित है और माँ कमल पे विराजित होती है, तो कमल खिलेगा, माँ का आसन तो ऑलरेडी लगा हुआ है, तो कौन रोक सकता है?
जी। जी। जी।
तो ये चार जून को सबको पता चली जाएगा और इस बार जो डिफरेंस आएगा सब देखेंगे।
वोटिंग के दौरान हमने सुना किसी पे केस भी हुआ, कोई एक शख्स ने कुछ मिसयूज वर्ड्स यूज किए किसी ने।
जी जी। यासिर अराफत उस शख्स का नाम है, जो कि याकूतपुरा का इलेक्शन इंचार्ज कुछ है एमआईएम का, और शायद ओवैसी का रिश्तेदार भी है वो, कुछ भतीजा भांजा कुछ है, मुझे ठीक से नहीं पता।
जी। जी। जी।
तो वो रिश्तेदार जो है वो 144 सेक्शन होने के बावजूद अपने 200 गुंडों को बोल सकती हूँ, कार्यकर्ता ऐसे नहीं होते, कार्यकर्ता काम करते हैं, गुंडागर्दी नहीं करते।
जी।
तो मैं बोल सकती हूँ 200 गुंडों को लेकर उन्होंने madhavi latha जी को गाली गलौज दी। आप एक आम महिला के साथ भी आप जिस तरीके का बर्ताव नहीं कर सकते जो गैर संवैधानिक है, उसके बावजूद आप एक नेशनल जो पार्टी की कैंडिडेट है, जो एमपी रिप्रेजेंट करती है, नेशनल पार्टी को रिप्रेजेंट करती है, वैसी महिला को आप लोगों के बीच में एक चौरस्ते पे आप गाली गलौज करते हो।
जी जी जी।
क्या यही आपकी संस्कृति है? क्या यही आपके संस्कार हैं? हमारे पास तो ऐसा नहीं होता, हम तो गाली नहीं देते।
नहीं, का, कानून सबके लिए एक है। ये पर्सनल कानून अभी जैसे आपने बोले ना कि गुंडों को लगाया, उन्होंने बहुत ही अभद्रता का व्यवहार किया।
जी जी देखिए, बुर्का उठा था, madhavi latha जी ने जो बुर्का उठाने की बात चली, केस तुरंत हुआ, विद इन अ मिनट। आप बोल सकते हैं हॉर्स में हमको पता चल गया कि madhavi latha जी पे केस हुआ। लेकिन एक आदमी ने 200 गुंडों के साथ 144 सेक्शन में जब एक लेडी को गाली दी तो उसको 3 दिन लग गए एफआईआर होने में। कल जाके उसके ऊपर एफआईआर हुई, जब हर तरफ से हर कार्यकर्ता मिलकर फोर्सफुली जब पुलिस पे दबाव डाला गया, जब जाके उस पे केस हुआ। ये कहाँ का संविधान है, ये कहाँ की गुंडागर्दी है, बताइए। जब एक औरत पे केस हो सकता है, एक औरत का सिर्फ बुर्का उठाने पे, तो एक आदमी गाली दे सकता है?
जी।
क्या पुराना शहर में ये चलता आया है, यही चलेगा क्या?
आपका मतलब कानून पक्षपात कर रहा है, एक महिला को सपोर्ट नहीं करके एक पुरुष जो अपने 200 गुंडों के साथ रोड पे मौजूद है उसको कानून प्रोटेक्शन दे रहा और कानून उसी की सुन रहा।
जी, कानून प्रोटेक्शन नहीं दे रहा, कानून दबाव में आ गया था, प्रोटेक्शन देने की कोशिश की, लेकिन जब जनता का दबाव आता है तो अच्छे अच्छों को झुकना पड़ता है। तो फाइनली उस पर एफआईआर रजिस्टर हुई। अब देखिए अब ये कितनी चलती है।
तो मैम, मैं आपसे आखिरी सवाल करूंगी कि आप जनता को जागरूकता के लिए कुछ प्यारा सा संदेश देना चाहेंगे?
जी ज़रूर। जैसा हैदराबाद पार्लियामेंट के इलेक्शंस हो गए, तेलंगाना में इलेक्शंस हो गए, लेकिन अभी भी देश के कई हिस्सों में इलेक्शन होना बाकी है। तो मैं सभी मेरे मतदाताओं से ये अनुरोध करना चाहूँगी, सबसे पहले तो वोट ज़रूर करिए, ये आपका अधिकार है, इसका इस्तेमाल आपको करना ज़रूरी है, क्योंकि जब तक आपकी उंगली में निशान नहीं होगा आप किसी को उंगली नहीं दिखा सकते। तो इसीलिए सबसे पहले आप मतदान कीजिए। दूसरी बात, आज नरेंद्र मोदी जी जो कि पूरे विश्व में आज भारत की एक अलग छवि बना के रखे हैं, और आज वो आपसे एक 400 पार का नारा पूछ रहे हैं, तो 400 पार है क्या? आज उनको सीएम बनना है तो वो तो टू फिफ्टी टू में बन सकते हैं, लेकिन 400 पार वो इसीलिए पूछ रहे हैं कि 70 साल से जो कांग्रेस सरकार ने जो धांधलियाँ की है, जो संविधान में बदलाव किया था, जो संविधान में जो उन्होंने गलत कोट लगा के रखे थे, उन सभी को बदलना बहुत ज़रूरी है। आज राम मंदिर बनने में इतना वक्त लगा, हमारे राम की आइडेंटिटी पूछी गई, क्यों? क्योंकि जब हमारे पास उतना पावर नहीं था। अगर यही हम 400 पार हो जाएं तो हम जो आज इतनी जो नाजायज़ चीज़ें हुई है हमारे साथ, जो हमारे संविधान के साथ छेड़खानियाँ हुई है, उन सब में बदलाव लाना ज़रूरी है और वो करना है। आज सिर्फ राम मंदिर बना है, ज्ञानवापी का फैसला आना बाकी है, मथुरा काशी बाकी है, और ये इतना ही नहीं, जो वक्फ बोर्ड, जो यूनिफॉर्म सिविल कोड है, यूनिफॉर्म एजुकेशन कोड है, ये सबको भी आज देश में लाना ज़रूरी है, क्योंकि वन नेशन वन इलेक्शन नहीं नहीं नहीं, आज देश को बदलाव की बहुत ज़रूरत है और ये एक आखिरी मौका है हमारे पास हमारे देश को विश्व गुरु बनाने के लिए। तो सभी से अनुरोध है अपने मत का प्रयोग कीजिए और इस बार मोदी जी को भारी बहुमत से जिताइए, क्योंकि 400 पार नारा नहीं, ज़रूरत है। जय श्री राम।
तो दोस्तों, 4 sides के स्टूडियो में आज नित्या जी ने हमारे सभी सवालों के बहुत ही उम्दा जवाब दिए हैं। आगे भी इसी तरह के कार्यक्रम आपके सामने लाते रहेंगे। तब तक के लिए टिल then bye.